सत साहब, स्वागत है आप सभी का SUNIL RAY official में। मेरे भाई एवं बहनों, आज दीपावली की त्योहार है और आज की समय में, आज की दिन में बहुत सारे हिंदू भाई बहन जो है दीपावली मनाते हैं, लेकिन उसे ये नहीं पता कि आज की ही समय में हमारे बहुत ही ऐसे मानव जीवन में कष्ट भोग रहे हैं उन लोगों के लिए जो कि आज के दिन में भी उनकी चूल्हा भी जलने के लिए बहुत ही मुश्किल होता है। और मैं बता दूं, यह दीपावली की जो पर्व है ये किस लिए मनाया जाता था, क्यों मनाया जाता था और क्यों अभी भी मनाया जा रहा है, इन सारी प्रश्न की जवाब देते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूले SUNIL RAY official को, ताकि इसी तरीके का मोटिवेशनल video मैं आप सभी को लिए बनाता रहूं। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मेरे भाई एवं बहनों, जैसे कि आप सुने हैं कि यह दीपावली के पर्व हिंदू धर्म में क्यों मनाया जाता है। श्री रामचंद्र जी का जब वनवास हुआ तो चौदह वर्ष की जब वनवास काट करके वो आया अपनी पत्नी के साथ में, तो उसी की खुशहाली में अयोध्यावासी ने यह दीपावली की जो दीप प्रज्वल करके उनकी लंबी आयु के लिए यह दीपावली मनाया गया था गया था। लेकिन आपको बता दूं, दो, दो साल के बाद में ही अयोध्यावासी दीपावली को पर्व मनाना छोड़ दिया, क्योंकि सीता को, जो राम की पत्नी थे सीता, उनकी ऊपर लालछन लगा के उनकी वनवास भेज दिया। इसी क्रम में उनको जो है बहुत बड़ा जो दुर्दशा भोगना पड़ा और सीता को राम से अलग होना पड़ा, कुछ कथाकथित और कारणवश से। तो उन उसी दिन से फिर से दीपावली की पर्व मनाना उन्होंने छोड़ दिया। लेकिन आज की मानव देखी देखावा और धन की प्राप्ति के लिए यह दीपावली की पर्व मनाया जाता है और मनाया करता है। मेरे भाई एवं बहनों, मैं आप सभी को बता दूं, ये रूढ़िवादी परंपरा के सिवा यह कुछ नहीं, क्योंकि अगर आपके मन में, आपकी दिल में थोड़ी सी भी दया है तो ये सोचिए कि आपके ही गली में, आपके ही मोहल्ले में, आपके ही पड़ोसी की क्या हाल है आज, क्या समय है। वो दो वक्त की रोटी खाने के लिए, अपने बच्चे को अच्छा कपड़ा देने के लिए भी तरस रहे हैं। तो ऐसे में क्या है, हमें क्या करना चाहिए, हमें किसकी शरण में जाना चाहिए और हमें मानव जीवन की हमारा मूल कर्तव्य क्या है, ये हमें हमारा शास्त्र से ही मिलेगा। कैसे मिलेगा?
हमें उससे ढूंढने से मिलेगा। और ढूंढेंगे कैसे, जबकि हमारे जीवन में असल मार्गदर्शक ना मिले, असल गुरु ना मिले, तब तक हमें यह गुड ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो सकता। मैं आपको बता दूं, कहते हैं कि राम कृष्ण से कौन बड़ो, वो भी गुरुआ कीन है, तीन लोक के ओए धनी गुरुआ के अधीन। एक बात बताइए, जब आप राम और कृष्ण को ही मानते हैं तो वह तीन लोक के धनी थे, धरती, पाताल और आकाश, लेकिन वो भी बिना गुरु के आदेश से नहीं चला करते थे। तो हम क्या मानव तुच्छ जीव, आज हम अपने आप को इतने बड़े सोच लिए, इतने बड़े सोच लिए कि जन्म देने वाले माता पिता को भी पैसे के कारण, चंद पैसे के कारण भाई बहन माता पिता को भी त्याग देते हैं। और ये फोटो को सजा सजा के, मूर्ति के अपने हाथों से बना करके सजा सजा को पूजा करते हैं। क्या इनसे कुछ होने वाला नहीं है? अपने शास्त्र को जानिए, अपने शास्त्र को पढ़िए। और मैं आपको बता दूं, हाल ही में जो बड़े-बड़े भविष्यकर्ताओं ने भविष्यवाणी किया है कि जगत की तारणहार बंदी छोड़ जो काल की बंद से छुड़वाता है, सभी शास्त्र को ज्ञान से हमारे ऊपर प्रकाश डालता है और जिनसे नाम दीक्षा लेकर के हजारों लाखों करोड़ों व्यक्ति सुखी और संपन्न हो गए हैं। शास्त्र विधि साधना करके हमें हमारा जीवन की असल महत्व मिलता है। ऐसे ही एक गुरु बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज है। तो एक बार यदि आप हमारा YouTube channel देख रहे हैं तो संत रामपाल जी महाराज की प्रवचन जरूर सुने और उनसे नाम दीक्षा लेकर के अपने जीवन धन्य करें। इतना कहते हुए विदा चाहता हूँ। मैं SUNIL RAY, सत साहब।